आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार बारिश में मुबाई की सड़कों पर भरा पानी नालों की नहीं हुई सफाई बीजेबी विधायक ने बीमसी कमिशनर से की शुकायत वोरुना संक्रमण के सक्रिय मामले बढ़े 24 घंटे में मिले 2557 संक्रमेत और 44 की मौत पाकिस्तान ने श्री लंका को हरा कर अचायती हास अब्दॉला शुफीक ने खोली 160 रून की नाबाद पारी नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिक हमेर उत्र शुरुवात करते हैं प्राइम उत्र प्रदेश की प्रदेश में भारी उमस के बाद आज कई चिलों में जूम के बादल बड़से हैं और बारिश होने से मौसम सुहाना हो गया है को राहत मिली है जहां देश के कई हिस्सों में भारी बारिश से लोग काफी परिशान है तो वहीं कुछ हिस्सों में सूखे की समस्या का सामना भी कर रहे थे लोग तो वहीं आज लगनओ अयोध्या देवरिया गोंडा समेत कई जिलों में बारिश हुई है जसे लोग को गर को बंधग बना कर लूट पार्ट के वारदात को अंजाम दिया इसके साथ ये तीन साल के बच्चे की गर्दन पर चाकू रखकर हाथ पैर बांद दिये जिसके बाद घर में रखा जेवर और नगदी लेकर फरार होगा चोर कि अधिया आप किछीज को लेकर एसस के वापिस आईगे मैं चोरी को लेकर आईगी हूँ और मेरे बच्चों के जान लेवा हमला हुआ था मैं तकरिवा दो वाई ने पहले आई पने माईट में शादी के लिए हैं तो मेरे भावी मुझा चाहला है बजार ले गई और बजार भी नहीं पहुच पहुच पूरे तो ख़बार आगए तो मैं बच्चों को मता बांदिया और लूट कर दी गए जिए दिन गहारे तो उसी जी मैं फर्याद लेकर यहां पर रही हूँ हूँ तो रहा पर रेपर पर महां पर कुछ नहीं हो रहे हैं अभी तक वहां के पुलिस कुछ नहीं कह रही है उसे भी कहती है कि हो जाएगा तुम शान्त बैड़ी रहो और थक गई हूँ वहां के चकर लगाते लगाते एक तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छता अभियान को बढ़ावा दे रहे हैं और स्वच्छता के प्रती लोगों को जागरुप कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ मिशन स्वचता अभियान का ग्रामीर छेत्रों में बुरा हाल है मतादे गावों में जगा जगा कूड़े का अमबार लगा रहता है और नालिया भी गंदगी से लबा भरी रहती है जिसके चोलते मजबूरन गावों वालों को खुद सफाई कड़ी पड़ रही है कभी नहीं कोई आया इनाली वाली हमरे रहां साफ नहीं होती है इसे पड़र रहता है जब रूह होता है तो आप हमें सब्सक्रों में रुकाव साफ किया जाता है खबर संभल से है जोहां के कैला देवी थाना चेत्र के गाओं करचली में कुछ दिनों पहले घर में घुसकर गाओं के ही कुछ दबंग बदमाशियों ने लूट पाट को अंजाम दिया था उसको पुलिस ने अभी तक गिरफतार नहीं किया है इन अपराधियों पर पहले से कई मुकद में लगे हुए हैं कई बार जेल भी जा चुके हैं पीड़ितनी दोबारा पुलिस प्रशासन से नियाई की गुहार लगाई है कुछ गैंग इस्टार लोग गिरवन गुलफान आदी बहुत सारे लोग थे मेरे घर पर चड़ाए मेरे घर में लूट पाट की मेरी मा मेरे भाई मेरे पिताजी में और मेरी बावी के बहुत चोट लगी मेरे भईया गया एडमिट आश्मिटल में लाज चल रहा है लोगो खबर अलीगड से है जो हम बीते दिन नगर निगम अलीगड ने ग्रह कर बढ़ाने का फरमान ज्वारी किया था जिसकी बाद पार्शन और मेर एक जुट होकर नगर निगम की आलोचना करने लगे वहीं मेर ने नगर निगम से जनता के साथ खिलवार ना करने की अपील की जिसको लेकर नगर निगम के अधिकारियों ने आश्वासन देकर टाल दिया उसके तहर भी ख़र नाव से है जहां बहुर पहर से ही ओवरलोडिंग वैद पार्किंग के खिलाफ प्रशासन का चाबुक चला है सिटी मजिस्ट्रेट सी ओ के नेतरत्व में खनेज विभा की टीम ने हाईवे पर ओवरलोडिंग के खिलाफ अभियान चलाया और ओवरलोडिंग गाडिया कागजों में गडबडी और गाड़ी नंबर प्लेट में हिरा फेरी वाली गाड़ियों को प्रशासन ने सील कर दिया है और कुछ ट्रकों का च्यालान किया गया तो वहीं प्रशासन की कारेवाई को देखते हुए कुछ चालक फरार हो गए और मौरंग माफिया बेचने है खबर और यह से हैं जहां ककोर मुख्याले इस्तेत कारियाले पर आजादी के अमरित महोसब को लेकर जुलादिकारी ने सभी लोगों से जंड़ा फेराने की अपील की है और बताया कि इस बार शासन के निर्देश पर आजादी का 75 साल 15 अगस्त को पूरा हो रहा है जिसके चलते ही 11 अगस्त से लेकर 17 अगस्त तक एक हफ़ते का कारिकरम हर घर तिरंगा के नाम से चलाया जाएगा इस बार शासन के निर्देश हैं कि आजादी का 75 अगस्त जो 15 अगस्त को पूरा है उसमें एक हपते का कार्गम 11 अगस्त से लेके 17 अगस्त हर घर तिरंगा के नाम से चलाया जाएगा जिसमें हम सभी से अन्रोथ करेंगे अपील है कि हर नागरीक अपने मकान पे वह आवासी मकान हो व्यावसाई हो अवद्योगिक प्रतिष्ठान हो या कोई भी एक्टिविट होना चाहिए वीच्विक्स थ्री बाई टू का अनुपात होना चाहिए रेशियो तीन अगर लंबाई है तो दो चोड़ाई होनी चाहिए तीस बाई बीस का जंडा एक मानक रखा गया है वैसे अगर कोई छोटा भी उससे ले सकता है तो फराय लेकिन एक जंडा आरोहर जर कर्मकर हत्या करने की आश्रिंगा जताई है जिसके बाद पलिस को सूचना मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने शेख को कबज में लेते हुए पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया और मामले की जाच में जुट गई जब लेट होई ग्यारा बजे जब धूड़ना चली गई संभल में आदे घंटे हुई बरसात में भयंकर चल भराव की तस्वीरे सामने आई है स्कूल के समय हुई बरसात के बाद जोहाँ स्कूली बच्चे और उनके गारजियन गंदे पानी के बीच से होकर गुजरने को मजबूर है तो वहीं आदे घंटे की बरसात में नगर पंचवायत की पोल खोल दी है पंचवायत की बरसात के बाद पानी कूरा है प्रवायत को समय नहीं नहीं तो आप लोकर भी सिकायत है कि खबर बलीच से हैं जहां बारिश ना होने के वजह से किसानों की धान की बेहन खेतों में सूखने लगी है खेतों में बड़ी बड़ी दरारे भी दिखाई दे रही है वहीं अगर बात करें सरकारी ट्यूबेल और नहरों की तो बिजुली की सही वोल्टेज नहीं आने की विज़े से सरकारी मोटर भी नहीं चल पा रही है बलिया में अभी औसत से कम वर्षा हुई है और जो हमारा कुशी को भाग है उसको सचेट कर दिया गया है जिसको भी जिस प्रकार की बीच की आवशकता है उसको वो ततकाल रूप से उपलक्त कराए जा रहे है और मौसम पे लगाता हम लोग की नज़ब बने हुए खबर गोरकपुर से है जहां चोरी चोरा छेत रखे देवीपुर में हाईवे पर सेत वरिष सपानेता मारकंडे यादव के घर चोरी हो गई चोर 55,000 उपे नगदी सहित कई कीमती समान लेकर उड़ गए है तो वहीं सूजना में मौके पर पहुँचे सपी नौर्थ ने बताया कि तीन टीमों का गठन कर दिया गया है बहुत जल्द मामले का खुलासा किया जाएगा सपानेता मारकंडे यादव के घर चोरी के घटना ने पूरे छेतर में चर्चा का विश्य बन गई है पर खुल रात में करीब 10 से 11 बजे के बीच में मारकंडे यादव के घर चोरी हुई है उन्होंने खाने पर यह सूचना करीब 11 बजे रात में भी है और केंटे में बना करके उन्हान आवरण का प्यास करें प्राइम मुत्तर प्रदेश में फिल हाल ताही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार